आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं डिमांड और सप्लाई होती क्या है, कैसे काम करती है, कैसे ट्रेड करना है और ड्रॉ कैसे करना है डिमांड और सप्लाई, ठीक है। इसके बारे में हम अच्छे से जानने वाले हैं, बहुत ढंग से सीखने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, जो सप्लाई डिमांड होता है, सप्लाई डिमांड से हम ये पता कर सकते हैं कि प्राइस कब रिवर्स हो सकता है, यानी कि प्राइस कब ऊपर जा सकता है और प्राइस कब नीचे जा सकता है। डिमांड और सप्लाई से हम ये पता कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे जहाँ पे डिमांड जोन है यहाँ से प्राइस ऊपर जा रहा है और जहाँ पे सप्लाई जोन है वहाँ से प्राइस नीचे जा रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे सबसे पहले what is supply x demand, मतलब कि सप्लाई और डिमांड होता क्या है। उसके बाद हम सीखेंगे कि how to draw supply demand, मतलब कि कैसे सप्लाई डिमांड को ड्रॉ करें। उसके बाद हम सीखेंगे कि how to trade supply demand, की सप्लाई डिमांड को कैसे ट्रेड किया जाता है, ठीक है। हम ये तीन टॉपिक को सीखने वाले हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले सीखते हैं कि सप्लाई डिमांड होता क्या है, मतलब कि what is supply demand. तो आप लोग दोस्तों इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। जैसे कि हमने दोस्तों आपको थंबनेल में बताया है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग एडवांस लेवल में सप्लाई और डिमांड को कैसे ड्रॉ करते हैं, कैसे ट्रेड करते हैं, ये सब सीख जाओगे। बिल्कुल आपके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहेगा, ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद। तो आप लोग दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। फिर चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि दोस्तों सप्लाई और डिमांड होता क्या है और कैसे काम करता है। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो सप्लाई डिमांड है क्या होता है, सप्लाई और डिमांड बेसिकली क्या है, सपोर्ट रेजिस्टेंस से सप्लाई डिमांड थोड़ा एडवांस होता है, ठीक है, इसी को बोलते हैं सप्लाई और डिमांड। जैसे कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे सपोर्ट, ठीक है, तो दोस्तों ये डिमांड जोन है, जहाँ पे दोस्तों सपोर्ट है ये डिमांड जोन होता है, सपोर्ट से थोड़ा एडवांस होता है डिमांड जोन। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ड्रॉ करना है। सपोर्ट रेजिस्टेंस के जैसा ही सप्लाई डिमांड होता है, बस ये थोड़ा सा एडवांस होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली में दोस्तों ये होता क्या है, काम कैसे करता है। जैसे कि आप किसी स्टॉक को बेचना चाहते हो, ठीक है, जैसे कि आप किसी स्टॉक को बेच रहे हो तो यानी कि सप्लाई हो गया। सप्लाई का मतलब कि स्टॉक को बेचने की इच्छा से, डिमांड यानी कि किसी स्टॉक को खरीदने की इच्छा से। जैसे कि किसी स्टॉक को दोस्तों आप खरीदना चाहते हो तो दोस्तों वो डिमांड है, जहाँ पे लोग खरीद रहे हैं वो डिमांड होता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। डिमांड जब होता है तो प्राइस बढ़ता है और जब सप्लाई होती है तो प्राइस गिरता है। यहाँ पे डिमांड ज़्यादा है, यहाँ पे लोग खरीद रहे हैं, यहाँ पे लोग बाय करना चाहते हैं। रजिस्टेंस जहाँ पे है वहाँ पे सप्लाई जोन है, जहाँ पे लोग बेचना चाहते हैं वो सप्लाई जोन है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये सप्लाई जोन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि दोस्तों यहाँ पे रजिस्टेंस है और यहाँ पे क्या है, सप्लाई जोन है, यहाँ पे लोग बेचना चाहते हैं। इसके बाद हम सीखते हैं कि how to draw supply and demand zone, मतलब कि सप्लाई डिमांड जोन को कैसे खींचा जाता है, कैसे ड्रॉ किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ कि कैसे ड्रॉ करना है आपको सप्लाई डिमांड जोन।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक रजिस्टेंस है, देखो यहाँ पे ये, ठीक है। तो दोस्तों जहाँ पे रजिस्टेंस है तो यहाँ पे जो फर्स्ट कैंडल है रेड वाली, हम दोस्तों उसी रेड कैंडल के बराबर में एक जोन ड्रॉ करेंगे। जैसे कि यहाँ पे जो ये रेड कैंडल है, हम दोस्तों इसी रेड कैंडल के बराबर में जोन डालेंगे। यहाँ पे देखो दोस्तों कुछ इस तरह से, ठीक है, ये रहा, ये रही यहाँ पे, ठीक है, ये देखो ये हो गया दोस्तों जोन हो गया। क्योंकि प्राइस दोस्तों यहाँ पे हर बार रजिस्टेंस को टच नहीं कर रही है, रजिस्टेंस यहाँ पे है लेकिन प्राइस दोस्तों यहीं से रिवर्स हो गई है। जोन का मतलब यही होता है कि इस जोन में पहुंचते ही मार्केट कहीं से भी रिवर्स हो सकती है। अगर यहाँ पे आप दोस्तों एक जोन डाल देते हैं तो यहाँ पे आपको कंफर्म हो जाता है कि प्राइस दोस्तों इस जोन में पहुंचते ही यहाँ से कहीं से भी रिवर्स हो सकती है, ठीक है। जैसे कि आपको दोस्तों दिख रहा है कि यहाँ से ही प्राइस यहाँ से रिवर्स हो गई, जोन को टच करते ही प्राइस यहाँ से रिवर्स हुई, फिर से यहाँ से हुई रिवर्स। तो दोस्तों प्राइस जोन में पहुँचते ही कहीं से भी रिवर्स हो सकती है। तो ये दोस्तों हो गया सप्लाई जोन, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों सप्लाई और Demand Zone की सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि प्राइस अगर सप्लाई और Demand को दो से बार ज़्यादा दोस्तों टच कर देता है तो वहाँ पे वे Supply Demand Zone वीक हो जाता है, यानी कि कमज़ोर हो जाता है। Demand Zone को दोस्तों ड्रॉ करने के लिए देखिए यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक सपोर्ट है, ठीक है। तो दोस्तों आपको दिख रहा है कि यहाँ पे सपोर्ट है, तो दोस्तों सपोर्ट पे जो कैंडल ग्रीन कैंडल है, ठीक है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे देखो कि यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बनी हुई है सपोर्ट पे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे मार्केट थोड़ा देर यहाँ पे कंसोलिडेट किया है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे टाइम पास किया है। सपोर्ट पे जो दोस्तों पहली ग्रीन कैंडल है, हम दोस्तों उसी के बराबर में यहाँ पे एक जोन डालेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे दोस्तों ये वाली कैंडल है, ठीक है। तो दोस्तों हम इस कैंडल के जोन को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ये देखो कुछ इस तरह से देखो यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है कि मार्केट दोस्तों यहाँ पे हर एक बार अलग अलग जोन से यहाँ पे रिवर्स हो रही है। देखो दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट लिया मार्केट, ठीक है, इस बार मार्केट दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट से रिवर्स हुई, लेकिन दूसरी बार मार्केट दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट को टच किए बिना ही ऊपर रिवर्स हो गई। देखो दोस्तों यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से भी, और लेकिन इसके बाद यहाँ से दोस्तों मार्केट फिर से ये सपोर्ट को टच किया। Demand Zone जहाँ है दोस्तों, अगर प्राइस वहाँ पे आया तो प्राइस दोस्तों Demand Zone में पहुँचने के बाद कहीं से भी रिवर्स हो सकता है। अगर यहाँ पे सिर्फ आप सपोर्ट डाल के बैठ जाएंगे तो दोस्तों आप यहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं। आप सोचेंगे कि अभी मार्केट सपोर्ट पे आएगी, लेकिन दोस्तों मार्केट पहले से ही रिवर्स हो जाएगी। तो अगर यहाँ पे आप दोस्तों Demand और सप्लाई जोन डाल देते हो तो दोस्तों यहाँ पे आपको कंफर्म हो जाता है कि दोस्तों मार्केट कहाँ से रिवर्स हो सकती है, ठीक है। तो इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम सीखते हैं कि Supply Demand Zone को कैसे ट्रेड करना है, entry एग्जिट कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखो प्राइस अगर दोस्तों सपोर्ट से रेजिस्टेंस पे जा रहा है और कैंडल दोस्तों छोटी होती जा रही है, रेजिस्टेंस पे दोस्तों यहाँ पे कोई बेरिश कैंडल बन जाती है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों कोई बेरिश कैंडल बनती है तो यहाँ से दोस्तों प्राइस रिवर्स हो सकता है, तो यहाँ पे आपको सेल करना है। रेजिस्टेंस से प्राइस नीचे आ रहा है और यहाँ पे सपोर्ट पे आते आते दोस्तों कैंडल छोटी होती जा रही है। सपोर्ट पे दोस्तों कोई यहाँ पे बुलिश कैंडल बनती है, ठीक है। तो दोस्तों जब यहाँ पे ये बुलिश कैंडल बनेगी तो यहाँ पे दोस्तों आपको बाय कर लेना है, ठीक है। एसएल को आपको यहाँ पे इसके नीचे यहाँ पे रखना है एसएल, ठीक है। और अगर प्राइस रेजिस्टेंस को ब्रेक करती है तब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको बाय करना होगा। लेकिन कब, जब दोस्तों यहाँ पे प्राइस दो से बार अधिक टच कर देगा सप्लाई और डिमांड को जून को, तो रजिस्टेंस को ब्रेकआउट करती है यहाँ पे प्राइस, तब दोस्तों यहाँ पे आपको बाय करना है। लेकिन इससे पहले दो बार टच कर चुकी हो सप्लाई और डिमांड को, ठीक है। वैसे ही सेम दोस्तों अगर यहाँ पे प्राइस दो से अधिक बार टच कर चुकी है सप्लाई और डिमांड को और यहाँ पे सपोर्ट को ब्रेक डाउन करती है, तब यहाँ पे आपको सेल करना है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको पुट को बाय करना है। लेकिन कंफर्मेशन मिलने के बाद जो कैंडल दोस्तों ब्रेकआउट कर रही है, जब वो कैंडल क्लोज हो जाए उसके बाद सेकंड कैंडल बने और जो कैंडल दोस्तों ब्रेक कर रही थी उसके लो को ब्रेक कर दे, तब आपको दोस्तों यहाँ पे पुट को बाय करना है, ठीक है। तो ऐसे ही सप्लाई और डिमांड को क्रिएट किया जाता है और ड्रॉ किया जाता है। अगर दोस्तों आपका कोई क्वेश्चन है या कोई प्रश्न है तो मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो, ठीक है।